घर में पड़ी सामग्री से आज हम इतनी स्पेशल और यूनिक रेसिपी बना करके तैयार करेंगे, जो आप चाहे किसी को भी सर्व करें, वो आपको ज़रूर पूछेगा कि आपने किस तरह से बना करके तैयार किया है। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitche में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक छोटा पीस बीटरूट का लिया है और इसको साफ धो करके छील लिया है। इसे रफली काट करके मिक्सी के जार में डाल देते हैं। अभी इसमें क्वार्टर कप जितना पानी डाल देते हैं और ढक्कन लगा करके इसे पीस लेते हैं। अब इसे खोल के देख लेते हैं। इस तरह से हमें स्मूथ पेस्ट बना करके तैयार करना है इसका। अभी इसे हम एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। आप देख पा रहे हैं इसका कलर कितना सुंदर आया है। इस पेस्ट को हमें आगे रेसिपी में इस्तेमाल करना है, इसीलिए इसको हम साइड में रख देते हैं। और इसी मिक्सी के जार को हम वापस ले लेंगे। और यहाँ पर मैंने तीन छोटे साइज के टमाटर लिए हैं। आप बड़े साइज के टमाटर लेते हैं तो दो ले सकते हैं। तो इसी जार के अंदर टमाटर को भी पीस लेंगे। टमाटर को हमें पीसना ही है, इसीलिए हमने रफली काट कर ही तैयार किया है। अभी मिक्सी के जार को खोल करके देख लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं टमाटर का भी बहुत ही अच्छा पेस्ट बन गया है और इसका कलर बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें हमने बीटरूट पीसा था तो उसका जो अंश है इसके अंदर आ गया है। अभी टमाटर के पेस्ट को हम साइड में रख देंगे और एक परात के अंदर एक कप जितना गेहूं का आटा ले लेते हैं। आप चाहो तो इसकी जगह पे मैदा भी ले सकते हैं या आधा आटा या आधा मैदा भी आप मिक्स कर सकते हैं। और एक टेबल स्पून इसमें सूजी डाल देंगे। सूजी डालने से इसमें अच्छा क्रिस्पीपन आएगा। और एक टेबल स्पून जितना इसमें घी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पर तेल भी डाल सकते हैं। तेल या घी डालने से इसमें खस्तापन बहुत अच्छा आता है। और क्वार्टर छोटा चम्मच जितना इसमें नमक डाल देते हैं और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें रेशियो का आप बराबर ध्यान रखें, जिससे आपकी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी। सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। पानी हमने रूम टेम्परेचर का ही लिया है, इसमें आपको ठंडा या गर्म पानी लेने की जरूरत नहीं। और आटा हमें इसका सेमी सॉफ्ट गूंद करके तैयार करना है। इस तरह से हमने आटा गूंद करके तैयार कर लिया है। तो इसमें आटा सॉफ्ट भी नहीं है और टाइट भी नहीं है, सेमी सॉफ्ट आटा गूंद के हमें तैयार करना है। और इतना आटा गूंदने में लगभग हमारे आधा कप जितना पानी लग गया है। और ढक्कन लगा करके इसे सेट करने के लिए रख देते हैं। तब तक साइड में मैंने कुकर लिया है। कुकर के अंदर एक टेबल स्पून जितना तेल डाल देंगे। इसी के साथ इसमें एक टेबल स्पून जितना घी डाल देंगे। आपको लग रहा होगा आज आंटी घी और तेल साथ में क्यों डाल रही है, पर एक बार इस तरह से आप जरूर बना करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अभी हम गैस को चालू कर देते हैं। अभी घी हमारे गर्म हो गया है। आंच को इस समय हम धीरे कर लेते हैं और हाफ टी स्पून जितना इसमें जीरा डाल देते हैं। जीरा हमारा चटकने लग गया है। इसमें एक टीस्पून जितनी सौंफ डाल देते हैं। सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है, तो ये आप जरूर डालें। दो मैंने इलायची ली है जिसके मुंह खोल दिए हैं, ये इसमें डाल देते हैं। तीन मैंने लौंग लिए हैं, ये भी इसमें डाल देते हैं। और दालचीनी के मैंने दो छोटे टुकड़े लिए हैं, आप बड़ा पीस लेते हैं तो एक ले सकते हैं। और एक मैंने तेज पत्ता का पीस लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं।
और हाफ टी स्पून जितना मैंने साबुत धनिया लिया है। साबुत धनिया को मैंने हाथ से क्रश कर लिया है तो ये थोड़ा दरदरा हो गया है। और क्वार्टर छोटा चम्मच जितना मैंने दाना मेथी ली है, तो दाना मेथी आपको थोड़ा ही डालना है, पर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और दो मैंने साबुत लाल मिर्ची ली है, ये भी इसमें डाल देते हैं। और लगभग क्वार्टर छोटा चम्मच जितना इसमें हम हींग डाल देते हैं। धीरे आंच में मसाला पकाए तो बहुत ही अच्छे पक्के तैयार होंगे। अभी मैंने दो हरी मिर्ची ली है जिसको मैंने महीन महीन काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। आज की रेसिपी हम बिना लहसुन और प्याज के बना करके तैयार करेंगे। और एक इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। ये सभी हमें धीरे आंच में पका करके तैयार करना है। तो आप देख पा रहे हैं मिर्ची भी हमारी बहुत ही अच्छी पक गई है, मिर्ची का कलर चेंज हो गया है और अदरक भी अच्छे से पक गया है। अभी इसमें दो टीस्पून जितना कश्मीरी लाल मिर्ची डाल देते हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची का कलर अच्छा आएगा, इसका तीखापन ज़्यादा नहीं आएगा। इस रेसिपी के अंदर इसी स्टेज में आपको लाल मिर्ची डालनी है, इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। लगभग तीस सेकंड तक पका लिया है। अभी जो टमाटर का पेस्ट हमने बना के रखा है वो इसमें डाल देते हैं। यहाँ पर मैंने टमाटर को स्मूथ पीस के डाला है, आप चाहे तो दरदरा पीस के भी डाल सकते हैं। अभी इसमें एक छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मसाला को भी हमें इस तरह चलाते हुए अच्छे से पका लेना है। मसाले अच्छे पक जाएंगे तो इसमें से तेल छूटने लग जाएगा। जब तक टमाटर पक रहा है तब तक हमने एक बाउल लिया है और बाउल में एक मसाला बना करके तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टीस्पून जितना धनिया लिया है, इसी के साथ क्वार्टर टी स्पून जितना हल्दी पाउडर डाल देते हैं और हाफ टी स्पून जितना इसमें गरम मसाला डाल देते हैं और हाफ टी स्पून जितना ही भुना हुआ जीरा डाल देते हैं और हाफ टी स्पून जितना ही अमचूर पाउडर डाल देते हैं। यदि आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो इसकी जगह पे आप चाट मसाला डाल सकते हैं। यदि आप चाट मसाला डालते हैं तो नमक आपको थोड़ा कम डालना है। अभी थोड़ा पानी डाल करके इसको भिगा देते हैं, ये मसाले अच्छे से फूल जाएंगे। इस तरह से मैंने लगभग आधा कप जितना इसमें पानी डाल दिया है। इतने थोड़े मसाले लिए फिर भी देखिए पानी डालते ही मसाले फूलने लग गए। साइड में आप देख पा रहे हैं टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं और इसमें से तेल भी छूट गया है। मसाला अच्छा पक जाता है तो उसमें से तेल छूट जाता है। अभी इस मसाले को इसमें डाल देते हैं। मसाले को इस तरह चला करके डालें और इसे भी इसके साथ में पका लेते हैं। इस तरह से आप देख पा रहे हैं इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी बनके तैयार हुई है। आज ग्रेवी में हमने न तो प्याज डाले हैं, न लहसुन डाले हैं और न ही हमने दही डाला है, फिर भी ग्रेवी हमारी बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई है। अभी मसाला भी हमारा अच्छे से पक गया है और इसमें घी भी छूट गया है। अभी मैंने चार मीडियम साइज के आलू लिए हैं जिसको मैंने इस तरह से बड़ा बड़ा ही काटा है। कुकर में आलू बनाते हैं थोड़ा बड़ा काट के बनाए। और अब इस आलू को इसमें डाल देते हैं।
यहाँ मैंने चार आलू लिए हैं जो कि चार लोगों के लिए सफिशिएंट होते हैं। आप अपने हिसाब से आलू कम ज़्यादा ले सकते हैं। आलू को इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें पानी डाल देंगे। लगभग मैंने इसमें एक कप जितना पानी डाल दिया है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी बना सकते हैं। एक टेबल स्पून जितनी कसूरी मेथी ली। कसूरी मेथी को इस तरह से हाथ में लेकर के क्रश करके डाल देंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर भी इसका बहुत अच्छा आएगा। अभी हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा करके इसे दो सीटी तक पकाएंगे। दो सीटी में आलू अच्छे से पक जाएंगे। अभी कुकर की दो सीटी आ गई है। दो सीटी आने के बाद में हम गैस को बंद कर देते हैं और इसका ढक्कन अभी नहीं खोलेंगे। इसकी भाप के अंदर आलू और भी अच्छे से उबलते रहेंगे और अच्छे से पक जाएंगे। अभी साइड में मैंने जो आटा गूंद के रखा था उसको रखे हुए भी लगभग दस मिनट हो गए हैं। तो इतनी देर में देखिए आटा काफ़ी सॉफ्ट हो गया है और काफ़ी स्मूथ भी हो गया है। अभी इसको वापस एक बार गूंद लेते हैं। आटा अच्छे से भीग जाता है तो बहुत ही स्मूथ हो जाता है। आटे का लुक कितना अच्छा दिखने लग गया। अभी इसके हम छोटे छोटे लोई तोड़ लेंगे। इस तरह से बना करके आप छोटे छोटे लोई तोड़ लें। इस तरह से हमने सभी लोई को तोड़ करके तैयार कर लिया है। इस तरह से हम इसको गोल कर लेंगे। गोल करने के बाद में थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगा देते हैं, जिससे कि आटा हमारा सूखता नहीं है। इस तरह से हमने सभी लोई को बना करके तैयार कर लिया है। हमारे रेशियो में लगभग ये ग्यारह बन करके तैयार हुए हैं। अभी इसको हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक छलनी ली है। यदि आपके पास छलनी नहीं हो तो मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी, वो भी बहुत आसान तरीका होगा, आराम से आप घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस छलनी के ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। हल्का सा तेल लगाना है, खाली इसके सेंटर में ही हमें तेल लगाना है। और एक लोई को ले लेंगे और हाथ से इस तरह से थोड़ा थोड़ा फैलाएंगे, इजीली ये फैल जाएगा क्योंकि आटा हमने सेमी सॉफ्ट बना करके तैयार किया है। आराम से इस तरह से गोल फैल जाएगा। ज़्यादा आपको प्रेशर नहीं लगाना है, मीडियम प्रेशर में ये बन करके तैयार हो जाएगा। मैं आपको धीरे धीरे बता रही हूँ, जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप ये फटाफट बना करके तैयार कर लेते हैं। घर में जब मैं बनाती हूँ ज़्यादा समय नहीं लगता है, फटाफट बन जाते हैं। अभी इसको एक जैसा करने के लिए हल्का सा बस ऐसे बेल लेते हैं, ज़्यादा बेलने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा बेल लेते हैं जिससे ऊपर से स्मूथ हो जाता है। अभी आपको याद होगा कि मैंने वीडियो के शुरुआत में बीटरूट का पेस्ट बना के रखा था, अभी इसका हमें इस्तेमाल करना है। इस पेस्ट को साइड में रख देती हूँ और छलनी को एक बार उल्टा कर लेते हैं। उल्टा करने के बाद में बीटरूट का जो पेस्ट है उसके अंदर ये ब्रश डाल देती हूँ और इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे। हल्का सा हमें खाली लगाना है, दो तीन बार इस तरह से आप लगा लें बस, ये फटाफट हो जाएगा। ज़्यादा नहीं लगाना, बस थोड़ा सा ही लगाना है। अभी इसको वापस उल्टा कर देते हैं। उल्टा करके धीरे से इसे निकाल लेंगे।
ये आराम से निकल जाएगा। देखिए देखिए इसके ऊपर डिज़ाइन बहुत ही सुंदर आई है। तो इस तरह से लगाने से जो डॉट्स इसके ऊपर बने हैं उसके ऊपर ही पिंक कलर आया है, बाकी के ऊपर पिंक कलर नहीं आता है। यदि आप इसके ऊपर ज़्यादा लगा देंगे तो पिंक कलर सबके ऊपर फैल जाएगा, वो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। यदि आपके पास इस तरह की छलनी नहीं है तो मैं आपको दूसरे तरीके से बताती हूँ। इस तरह का जरा तो सभी के पास होता है। इस जरे को हम उल्टा रखेंगे इस तरह से। ध्यान रखें, जरे को जब उल्टा रखते हैं तो उसके ग्रिप के लिए आप कोई भी टॉवल रख सकते हैं नीचे या साफ कपड़ा रख सकते हैं, और इसके ऊपर भी प्रोसेस सेम रहेगा। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है आप इसे लाइक करें। यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर दबा दें, जिससे जब भी हमारा नया वीडियो आएगा आपके फ़ोन में घंटी बज जाएगी। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को follow कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं जरे से हमने बनाया है, फिर भी ये बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुआ है। तो आपको दोनों में से जो भी आसान लगे आप बना करके तैयार कर सकते हैं, या आपके घर में जो भी चीज़ हो उसका इस्तेमाल करके आप बना सकते हैं। एक बार आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो 15 से 20 सेकंड में बन करके तैयार हो जाते हैं। अभी साइड में हमारा तेल भी गर्म हो गया है तो थोड़ा सा लोई डाल करके इसमें देख लेते हैं। देखिए लोई डालते ही इसके अंदर बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब तेल हमारा परफेक्ट गर्म हो गया है। अभी जो हमने बनाया है ये इसके अंदर डाल देते हैं। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, जो डॉट्स वाला एरिया है वो ऊपर रखना है, इस तरह से हमें डालना है। यदि आप इसको नीचे रखेंगे तो दिखना में इतना अच्छा नहीं लगेगा। थोड़ा थोड़ा तेल इसके ऊपर डाल देते हैं, ये फटाफट फूल जाते हैं। देखिए बहुत अच्छे से फूल गए, वो दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है। अभी इसको हम पलट देते हैं, दोनों तरफ से अलट पलट के इसे हम फ्राई कर लेते हैं। ये इतनी अच्छी वैरायटी है, जब आप किसी को सर्व करेंगे तो ज़रूर पूछेंगे ये डॉट्स आपने कैसे बनाए। ये डॉट्स इजीली बन जाते हैं, ज़्यादा समय नहीं लगता है, फटाफट बन जाते हैं। अभी इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से हम सभी पूड़ियों को फ्राई करके तैयार कर लेते हैं और सभी पूड़ियाँ फुली हुई बनेगी। नहीं, आपको पहली बार देख के लग रहा होगा कि शायद इसमें बहुत टाइम लग जाएगा, पर ज़्यादा समय नहीं लगता है, फटाफट बन जाते हैं। पर दिखने में इतने सुंदर बनते हैं, चाहे आपके घर में कोई भी स्पेशल ओकेजन हो, आपको हर बार यही बनाने का मन करेगा। आप देख पा रहे हैं सारी की सारी पूड़ियाँ हैं वो फुली हुई बनी है। हमने इसमें थोड़ी सी सूजी डाली है, जिस कारण से बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हो। जो जो अच्छे से फ्राई हो जाती है उसको हम निकाल लेते हैं। अभी साइड में हमारे कुकर की स्टीम भी पूरी ख़त्म हो गई है। अभी इसे खोल करके देख लेते हैं। देखिए सब्जी दिखने में कितनी अच्छी लग रही है। इसमें घी और तेल दोनों डालने का रीज़न ये था, घी के कारण से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है और तेल के कारण से रंगत बहुत अच्छी आती है। तो आप देख पा रहे हैं इसके ऊपर कितनी अच्छी रंगत आई है। जैसे मार्केट में सब्जी मिलती है उसी तरह की सब्जी बनके तैयार हुई है। और आलू भी देखिए अच्छे से पक गए हैं। सब्जी देखते ही खाने का मन करता है। देखिए अभी इसमें 2-4 आलू है, इसको आप इस तरह से मैश कर लें।
आप कच्ची से भी मैश कर सकते हैं, आराम से मैश हो जाएंगे। इससे ग्रेवी और भी गाढ़ी हो जाएगी। मुझे इसमें ग्रेवी एकदम परफेक्ट लग रही है। यदि आपको इसमें कम लगे तो आप थोड़ा सा पानी इसमें डाल सकते हैं। तो आप गर्म पानी डालें इसमें, ठंडा पानी नहीं डालें। अभी लास्ट में इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। इस तरह से हमारे 10 से 12 मिनट में हलवाई स्टाइल में आलू की सब्जी बनकर के तैयार हो गई है। और आपने देखा इसमें जो सारी सामग्री हमने यूज़ की है वो सभी हमारे घर में मिल जाती है। लास्ट में आपको पसंद हो थोड़े से उस पर अदरक के जूलियंस डाल सकते हैं। कच्चे जूलियंस का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अभी हमारी सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। साइड में जो हमने पूड़ी बना के रखी है, इसको बना के रखे हुए लगभग 15 मिनट हो गए हैं। 15 मिनट के बाद भी ये सभी पूड़ियाँ देखिए फूली हुई है, कोई भी पूड़ी है पचकी नहीं हुई है। सूजी के कारण से काफ़ी क्रिस्पी बन के तैयार होती है। इसके बाद जो डॉट्स है वो बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। खास तौर से यदि खाने के साथ में भुजिया वगैरह खाने का आपको शौक है तो ये डॉट्स का स्वाद आपको वैसा ही लगेगा। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए अंदर तक कितनी अच्छे से पकी है और बहुत ही सुंदर लग रही है। तो अगली बार जब कभी आपको कुछ स्पेशल और यूनिक खाने का मन करे तो ये सब्जी पूड़ी आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। मैंने इसे Matar ka Achar के साथ सर्व किया है, जिसकी रेसिपी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। तो हम मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।